सब्सक्राइब करें न्यूज़ नवासी चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूलें, सबसे तेज सबसे पहले खबरें देखने के लिए। धन्यवाद। आपको जैसे पता ही है कि पिछले कुछ दिनों से लायंस क्लब राजपुरा के प्रधान पद को लेकर काफी कशमकश चल रही थी, जो बीती शाम को समाप्त हो गई, जब सरदार गुरप्रीत सिंह संधू बिना चुनाव के लायंस क्लब के अगले प्रधान चुने गए। जैसे ही चुनाव कमेटी ने गुरप्रीत सिंह संधू को अगला प्रधान ऐलाना, उसी समय लायंस क्लब में खुशी की लहर दौड़ गई और लोक भलाई ट्रस्ट के चेयरमैन श्री जगदीश कुमार जग्गा सहित लायंस क्लब के सदस्यों ने सरदार गुरप्रीत सिंह संधू को फूल मालाएं पहनाकर उन्हें प्रधान बनने पर बधाई दी। अब आपको बताते हैं कि कैसे बने गुरप्रीत सिंह संधू लायंस क्लब के प्रधान और कैसे रही चुनाव प्रक्रिया। बीते दिन प्रधान पद का चुनाव लड़ने के लिए इच्छुक उम्मीदवारों, जिनमें गुरप्रीत सिंह संधू, राजेश वर्मा, अजय गोयल व दिनेश मेहता जी द्वारा नामांकन पत्र भरा गया था। आपको बता दें कि लायंस क्लब प्रधान पद के चुनाव करवाने का काम क्लब के पांच सीनियर सदस्यों, जिनमें श्री सुभाष सेठी, दिनेश मेहता, गुलशन बब्बर, अर्जन देव डारा व संदीप सिक्का को सौंपा गया था, जिनको प्रधान पद का चुनाव करवाने की जिम्मेवारी लायंस क्लब द्वारा दी गई थी। इसके बारे में विस्तार से न्यूज़ नवासी को जानकारी देते हुए उक्त चुनाव कमेटी के सदस्य श्री दिनेश मेहता जी ने पूरी चुनाव प्रक्रिया के बारे में विस्तार से बताया। आइए आपको सुनाते हैं ये चुनाव प्रक्रिया किस प्रकार रही और गुरप्रीत सिंह संधू किस प्रकार प्रधान चुने गए। सुनाते हैं आपको चुनाव कमेटी के सदस्य श्री दिनेश मेहता की जुबानी।
चुनाव की प्रक्रिया इस प्रकार से रही कि आज शाम को पांच बजे तक आवेदन देने के टाइम था, तो आज चार उम्मीदवारों के नामांकन आए थे। इसमें सबसे पहले गुरप्रीत सिंह संधू का, जो कि कल मेरे पास आया था। उसके बाद एक आवेदन पत्र राकेश जी वर्मा जी का गुलशन जी बब्बर जी के पास आया था, अजय गोयल जी का नामांकन पत्र मेरे पास आया था और एक नामांकन पत्र स्वयं मैंने भरा था, जो जो कि मैंने सुभाष सेठी जी को दिया था। इस निर्वाचन कमेटी के पांच मेंबर थे। सबसे पहले सुभाष सेठी जी निर्वाचन कमेटी के मेंबर थे, उसके बाद दिनेश मेहता, मैं खुद निर्वाचन कमेटी का मेंबर था, एक गुलशन बब्बर जी निर्वाचन कमेटी के मेंबर थे, श्री अर्जुन देव डारा जी निर्वाचन कमेटी के मेंबर थे और डॉक्टर संदीप सिक्का। इन पांच मेंबरों की कमेटी थी। आज शाम को पांच बजे जब हमने सारे के सारे फॉर्म खोले तो उसके अंदर पाया गया <clears throat> कि श्री राकेश जी वर्मा का जो फार्म था वो ऐसा महसूस होता है कि फार्म उनकी सहमति से नहीं भरा गया, क्योंकि उसके ऊपर उनके हस्ताक्षर नहीं थे। फिर पांचों हमारे जो निर्वाचन कमेटी के मेंबर थे उनकी मीटिंग हुई, उसमें सर्वसम्मति से उनका जो फार्म था वो निरस्त घोषित कर दिया गया। उसके बाद दो मेंबरों ने अपने नाम संधू साहब के समर्थन में वापस ले लिए। इस कारण से निर्विरोध संधू साहब को लायंस क्लब का प्रधान घोषित किया गया अठारह दो हजार अठारह उन्नीस का।
तो इनका जो समय है, मतलब ये कब से, मतलब इसको पता?
ऐसा हमारे एक लायंस क्लब में एक प्रक्रिया है कि इकतीस मार्च तक जो भी कमेटी इकतीस मार्च तक जो भी कमेटी होती है उसके नाम और फोटो इंटरनेशनल में भेजने पड़ते हैं। तो इसलिए हमें ये सारी प्रक्रिया इकतीस मार्च से पहले पूरी करनी होती है और इनका जो कार्यकाल एक जुलाई दो हज़ार अठारह से इकतीस तीस जून दो हज़ार उन्नीस तक चलेगा।
इस मौके पर news eighty nine से बात करते हुए जहां लोक भलाई ट्रस्ट के चेयरमैन श्री जगदीश कुमार जग्गा ने गुरप्रीत सिंह संधू के प्रधान बनने पर उन्हें बधाई देते हुए उनका मुंह मीठा करवा आने वाले समय में लायंस क्लब की तरक्की की बात कही, वहीं लायंस क्लब के नए बने प्रधान गुरप्रीत सिंह संधू ने भी क्लब के सदस्यों की दिन रात सेवा करने की बात करते हुए क्या कहा, आइए सुनते हैं।
ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸੰਧੂ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਨਿਰਵਿਰੋਧ ਚੁਣੇ ਜਾਣ, ਪ੍ਰਧਾਨ ਚੁਣੇ ਜਾਣ ਤੇ ਲਾਇਨਸ ਕਲੱਬ ਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਦਿੰਦਾ। ਤੇ ਇਹ ਸੰਧੂ ਸਾਹਿਬ ਇੱਕ ਮਿਹਨਤੀ ਨੌਜਵਾਨ ਤੇ ਇਹਨਾਂ 'ਚ ਸੰਸਥਾ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਦਾ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਜਜ਼ਬਾ ਹੈ। ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਹੀ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮਦਰ ਐਮਸੀ ਨੇ, ਵਾਰਡ ਦੀ ਵੀ ਸੇਵਾ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਉਮੀਦ ਰੱਖਦਾ ਵੀ ਇਹ ਆਪਣੇ ਕਲੱਬ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਜ਼ਰੂਰਤਮੰਦ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਇਹ ਸੇਵਾ ਕਰਨਗੇ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਪੱਕਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੈ ਵੀ ਇਹ ਮਿਹਨਤੀ ਅਤੇ ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਰੇ ਕਲੱਬ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨਗੇ।
ਮੈਂ ਲਾਇਨਸ ਕਲੱਬ ਦੀ ਬਿਹਤਰੀ ਲਈ ਸਾਰੇ ਸਾਥੀਆਂ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਸਾਡੇ ਅਧੂਰੇ ਰਹਿ ਗਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕਰਾਂਗਾ, ਕਲੱਬ ਨੂੰ ਸੁੰਦਰ ਬਣਾਵਾਂਗਾ ਤੇ ਸਮਾਜ ਲਈ ਜੋ ਵੀ ਸੇਵਾਵਾਂ ਕਲੱਬ ਵੱਲੋਂ ਕਰੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਉਸ 'ਚ ਵੱਧ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਸਹਿਯੋਗ ਨਾਲ ਪੂਰਾ ਕਾਮਯਾਬ ਫੰਕਸ਼ਨ ਕਰਾਂਗਾ।
ਜਿਹੜਾ ਪਿਛਲੇ ਸਮੇਂ 'ਚ ਕਈ ਪ੍ਰਧਾਨਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨਗੀ 'ਚ ਕਈ ਲਾਇਨਸ ਕਲੱਬ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉੱਪਰ ਤੋਂ ਥੱਲੇ ਹੀ ਆਇਆ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਕਿਆ ਵਜ੍ਹਾ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਜਿਹੜੇ ਮੈਂਬਰ ਛੱਡ ਕੇ ਗਏ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੋੜੋਗੇ ਆਪਣੇ ਨਾਲ?
ਦੇਖੋ, ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਬਾਰੇ ਕਿੰਤੂ ਕਿੰਤੂ ਪਰੰਤੂ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਪਰ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਸਾਰਾ ਸਭ ਕੁਝ ਪਾਰਦਰਸ਼ੀ ਕਰਾਂਗਾ ਤੇ ਕੋਈ ਕਸਰ ਨਹੀਂ ਛੱਡਾਂਗਾ।
कोई कसर नहीं
ਪੁਰਾਣੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਮੈਂਬਰ ਗਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਾਲ ਜੋੜ ਕੇ ਇਹ ਸਹਿਯੋਗ ਨਾਲ ਇੱਕ ਕਲੱਬ ਦਾ ਪੂਰਾ ਨਾਮ ਸ਼ਹਿਰ 'ਚ ਹੋਏਗਾ, ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਮੈਂ ਪੂਰੀ ਤਨ ਮਨ ਧਨ ਨਾਲ ਸੇਵਾ ਕਰਾਂਗਾ।
ਧੰਨਵਾਦ।
राजपुरा से कैमरामैन ललित कुमार के साथ media person Sandeep Chaudhary, news eighty nine. Subscribe करें news eighty nine channel को और बेल आइकन दबाना ना भूलें, सबसे तेज सबसे पहले खबरें देखने के लिए। धन्यवाद।